Hello guys and welcome back to our channel Davesar Consultants. तो दोस्तों हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही ज़्यादा ग्रेट न्यूज़, एक लेटेस्ट न्यूज़ आई है फ्रॉम CANADA जो कि इंटरनेशनल स्टूडेंट्स और ट्रैवलर्स को बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगी जो प्लान कर रहे हैं to go to Canada in the recent time. तो जी न्यूज़ ये है कि 28 फरवरी के बाद कैनेडियन गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया कि 28 फरवरी के बाद जो हर एक कैनेडियन एयरपोर्ट है वो ओपन हो जाएगा, वहाँ से फ्लाइट्स को वो रिज्यूम कर देंगे। और सेकंड चीज़ जो उन्होंने कहा कि जो बच्चे वहाँ पे आ रहे हैं, जो चिल्ड्रन आ रहे हैं, जो यहाँ से एज ट्रैवलर्स जा रहे हैं, तो उनको वहाँ पे जाके क्वारंटाइन नहीं करना पड़ेगा अपने आप को, even if they are unvaccinated. और थर्ड चीज़ जो उन्होंने बहुत अच्छी मेंशन की है वो ये है कि अब उनको जो वहाँ पे वो रैपिड एंटीजन टेस्ट दे सकते हैं। ये मैंडेटरी नहीं है कि उनको 72 आवर्स पुरानी रिपोर्ट लेके आनी है, और जो जाने वहाँ पे जाके अपनी टेस्ट की रिपोर्ट का वेट करेंगे उनको भी क्वारंटाइन नहीं होना पड़ेगा, उनको बस एक नेगेटिव रिपोर्ट चाहिए और वो भी वहाँ पे जाके जो रैपिड टेस्ट होगा उसके बाद उसकी रिपोर्ट के ऊपर वो डिपेंडेंट है। तो ये जो तीन न्यूज़ है बहुत बड़ी न्यूज़ है फ्रॉम CANADA, क्योंकि अब आने वाले टाइम में जैसे कोविड ऑलमोस्ट एंड हो गया है और हर एक कंट्री ऐसे मेजर्स ले रही है टू ओपन देयर बॉर्डर्स, तो कैनेडियन गवर्नमेंट ने भी ये फैसला किया है कि अब वो हर एक एयरपोर्ट को ओपन कर देगी और फ्लाइट्स जो है, जो डायरेक्ट फ्लाइट्स हैं वो अपना नॉर्मल टाइम के ऊपर रिज्यूम करेंगी। और एक और चीज़ जो हम आपको मेंशन करना चाहेंगे कि जो ये अनवैक्सीनेटेड चिल्ड्रन वाली बात है, ये सिर्फ चिल्ड्रन के लिए है कि उनको ये सुविधा मिली है कि they won't need to be quarantine, लेकिन जो 18 ईयर से ऊपर हैं जिन्होंने अभी तक वैक्सीनेशन नहीं लगवाई उनको क्वारंटाइन होना पड़ेगा। And those who are fully vaccinated, अगर वो एक pre arrival antigen negative report अपनी ले आते हैं of Covid, they are good to go, उनको वहाँ पे कोई रोक टोक नहीं होगी। तो गाइस ये थी एक बहुत बड़ी अपडेट फ्रॉम CANADA जो कि आने वाले टाइम में स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगी, क्योंकि अब ऑलमोस्ट हर एक एयरपोर्ट खुल जाएगा and those who are planning to go to a specific destination, अब वो उस सिटी की या उस स्टेट में आराम से एक इकोनॉमिक वे में एक फ्लाइट ले सकते हैं and they will be good to go. And yes, that is it for today. We hope कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है then like it and share it as much as you can, and if you are new to our channel then do subscribe. Thank you so much for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में।